चुनाव नतीजों में हार के बाद हरियाणा कांग्रेस नेताओं में छिड़ी जंग। शैलजा हुड्डा की लड़ाई से हारी कांग्रेस। कांग्रेस नेताओं ने बताई हारने की ये बड़ी वजह। हरियाणा में करारी हार के बाद जहां कांग्रेस के तमाम बड़े नेता ईवीएम पर हार का ठीकरा फोड़ रहे हैं, लेकिन सच अब हरियाणा कांग्रेस के नेताओं ने उगल दिया है। दरअसल इस हार के बाद हरियाणा कांग्रेस के भीतर जबरदस्त घमासान छिड़ा हुआ है। नेता अपनी हार का ठीकरा भूपेंद्र सिंह हुड्डा के सिर पर फोड़ रहे हैं। नेताओं का कहना यह है कि वो हारे नहीं हैं, उन्हें हराया गया है। चाहे फिर वो करनाल के असन से शमशेर सिंह गोगी हो, फिर चाहे वो कुरुक्षेत्र के जिला अध्यक्ष मधुसूदन बवेजा हो, या फिर अंबाला कैंट से कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी रहे परविंदर परी हो, जिन्होंने अपनी हार का ठीकरा राहुल गांधी के चहीते नेता हुड्डा पर फोड़ दिया है। गोगी ने तो यहां तक कह दिया है कि शैलजा के अपमान के कारण दलितों ने हमें वोट भी नहीं दिया। और इतना ही नहीं, अब कांग्रेस की हार पर कांग्रेस ओबीसी सेल के जो राष्ट्रीय चेयरमैन हैं और पूर्व मंत्री कैप्टन अजय सिंह यादव ने तो कांग्रेस पार्टी क्यों हारी है इसकी एक एक वजह गिना दी है। उन्होंने कई बातें कही हैं। उन्होंने कहा कि जिस तरीके से मैनेजमेंट जो है बिल्कुल खराब रहा, और इतना ही नहीं, उनका फोटो तक पोस्टर से गायब रहा, जिस तरीके से मामन खान ने धमकी भरे बयान दिए और कई वजह गिनाते हुए उन्होंने कांग्रेस पार्टी को आईना दिखाने का काम किया है, जो इस हार का ठीकरा ईवीएम पर फोड़ रहे हैं। सुनिए अजय सिंह यादव ने क्या कहा।
कि मिसमैनेजमेंट रहा। हमारे जो प्रभारी महोदय हैं वो अस्पताल में थे। मैंने उनको फ़ोन किया कि भाई मेरे पास प्रफुल्ल पटेल जी आए हैं और वो कह रहे हैं राहुल जी का रोड शो है, उसके बारे में मुझे बताइए कि मैं तो आइसोलेशन में हूँ, आप आप अजय माकन जी से बात कीजिए, आप जो है वेणुगोपाल जी से बात कीजिए। उनसे बात करते रहे हम। उन्होंने कहा कि अभी ऐसा कोई प्रोग्राम है नहीं। तो अगर पीसीसी प्रेसिडेंट भी चुनाव लड़ रहा है और प्रभारी जी जो हैं वो वेंटिलेटर पे चले गए हैं, आइसोलेशन में है, तो फिर कोऑर्डिनेशन कौन करेगा? या तो कोई इसको पीसीसी प्रेसिडेंट की जगह कोई वर्किंग प्रेसिडेंट को बैठाना चाहिए था जिसकी देखरेख में चुनाव होते, और या फिर इसको हाथ जोड़ के कह जाना चाहिए था खड़गे जी को कि मेरे बस की बात नहीं है, आप किसी और को चार्ज दे दीजिए। तो ये मिसमैनेजमेंट नहीं होता ना। और जिस तरीके से इसने अपने मामन खान जी ने बयान दिया है कि जिन लोगों ने अत्याचार किया है जिन लोगों ने अत्याचार किया है मेरे ऊपर, चुनाव के बाद चुन चुन कर उनको बाहर निकालूंगा। उसका जो उन्होंने नैरेटिव ऐसा बना दिया जैसे हिंदू मुसलमान की लड़ाई होगी हो। हमारे क्षेत्र साथ लगता हुआ क्षेत्र है और हम ग्यारह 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 सीटें सीटें हार गए। ये तो एक इशू है, इशू तो और बहुत है। ओबीसी का चेयरमैन होने के नाते मुझे मैनिफेस्टो जब रिलीज किया तब नहीं बुलाया। मेरी मेरी फोटो नहीं, वैश्य समाज, ब्राह्मण समाज, आपके अति पिछड़ा पिछड़ा वर्गों के लोगों की कोई उस पर फोटो नहीं लगाई। तो ये काम किसका है? ये प्रभारी का काम है ना, ये देखना कि छत्तीस बिरादरी की पार्टी लगे, वो काम नहीं था।
सर, आप ईवीएम से ज्यादा खफा हैं या पार्टी के अंदर प्रभारी या पीसीसी चीफ से ज्यादा नाराजगी आपकी है?
नहीं, मेरी नाराजगी ईवीएम मशीन पे तो सबसे ज़्यादा है, लेकिन मिसमैनेजमेंट भी रहा। राहुल जी का कार्यक्रम बोल दिए, कह रहे थे रोड शो हो रहा है, और फिर कह रहे हैं कि रोड शो अभी कंफर्म नहीं है। प्रफुल्ल पटेल जी ने किससे पूछ के आए थे वहाँ कहने के लिए कि आपका रोड शो हो रहा है। फिर उसके बाद आ, मैंने बात की वेणुगोपाल जी से, बड़ी मुश्किल से बात हुई मेरी, तो उन्होंने कहा कि जी ऐसा कोई अभी कार्यक्रम नहीं है, हम बताएंगे। फिर मैंने बीजू जी से बात करी, मैंने मैंने विद्यार्थी जी से बात करी, मैंने कहा भी प्रोग्राम आपने बना दिया है, इसका मैसेज गल जाएगा। शैलजा का शैलजा जी का प्रोग्राम बना, उनको चौपर नहीं मिला, वो आई नहीं। तो ये क्या है, मिसमैनेजमेंट नहीं है क्या? ये क्या है? ये कौन था जो पीसीसी में बैठकर, और मेरी डिमांड कई कई हलकों में थी। दादरी से मैं गया वहाँ, खुद गया मैं, मेरे पास उसने खुद फ़ोन किया। बाडड़ा में जो है वो चाह रहे थे मैं आऊँ मैं, आपके बावनी खेड़ा में वो चाह रहे थे मैं जाऊँ मैं, गुड़गांव में चाह रहे थे मैं आऊँ मैं, पटौदी में गया, तीन जगह तो मैं होया। मुझे चौपर की जरूरत नहीं थी। मेरे को अगर ये दस बारह दिन पहले बता देते तो मैं होया था वहाँ। दो दिन पहले बता रहे हैं बेचारे जो कैंडिडेट्स हैं वो कह रहे हैं कि आपको आना है। ये हाल है।
तो अजय सिंह यादव Congress पार्टी के नेता हैं और किस तरीके से संगठन में बदलाव की मांग कर रहे हैं, हुड्डा पर प्रहार कर रहे हैं। साउथ हरियाणा के नेताओं को अहम पद Congress ने नहीं दिया और उन्होंने साफ-साफ शब्दों में यह कहा कि दरअसल जब आलाकमान के चहेते हुड्डा हैं तो जाहिर तौर पर ये जो कहीं ना कहीं हार Congress पार्टी की हुई है, इसकी एक बड़ी वजह है मिसमैनेजमेंट। और जहां पर एक तरफ अजय यादव का यह बयान सामने आया है तो वहीं पर शमशेर सिंह गोगी जो दरअसल अपने बयान को लेकर सुर्खियों में रहे थे, अपना घर भरने की बात वो सबसे पहले कर रहे थे, उन्होंने दरअसल इस हार का ठीकरा अब हुड्डा पर फोड़ा है और साफ तौर पर यह कहा है कि हरियाणा में Congress की हार नहीं हुई है, हुड्डा Congress की हार हुई है। बता दें कि शमशेर सिंह गोगी जो थे वो करनाल की असन सीट से चुनावी मैदान में उतरे थे, लेकिन लगभग 2306 वोट से वो हार गए। और शमशेर सिंह गोगी ने कहा कि एक बिरादरी की सरकार नहीं बनती, सबको साथ लेकर चलना पड़ता है। अब शमशेर सिंह गोगी ने जब आज तक से बात की तो उन्होंने साफ तौर पर कहा कि हम शैलजा गुट के हैं और जाहिर तौर पर शैलजा का अपमान हुआ है तो दलितों ने हमें वोट नहीं किया। शमशेर सिंह गोगी ने कहा कि हरियाणा में हुड्डा Congress की हार हुई है, Congress की नहीं। आ, साथ ही उन्होंने इंटरव्यू में यह भी कई बातें कही कि करनाल में रैली के लिए मैंने सारे इंतजाम किए, लेकिन हुड्डा ने अपने भाषण में मेरे नाम का जिक्र नहीं किया, जिससे मेरे जो कार्यकर्ता थे, जो मेरे लोग थे, वो नाराज हो गए, उन्होंने मुझे वोट नहीं दिया। जब गोगी से पूछा गया कि आपकी हार कैसे हुई तो उन्होंने कहा कि मीडिया और सभी एजेंसियां हमारे पक्ष में स्थिति दिखा रही थी, लेकिन पिछले दो दिनों में BJP ने इसे हिंदू और सिखों का मुद्दा बना दिया, जो अंदर ही अंदर फैल गया। शैलजा पर दिए गए बयान और दलितों के अपमान पर भी उन्होंने कहा कि लोगों ने इसे प्रदेश स्तर तक पहुंचा दिया। हालांकि शैलजा के गुट से होने के बावजूद दलितों ने हमें वोट नहीं दिया, ये साफ तौर पर गोगी कह रहे हैं। तो कुल मिलाकर गोगी जो है वो अब जमकर हुड्डा पर बरस रहे हैं और ये कह रहे हैं कि हम हारे नहीं हैं, हमें जानबूझकर हराया गया है। ये शुरुआत से ही लगातार BJP कह रही थी कि दरअसल जिस तरीके से कुमारी शैलजा का अपमान किया गया एक दलित लीडर का, वो दरअसल Congress पार्टी को काफी महंगा पड़ेगा। और कहीं ना कहीं जिस तरीके से शैलजा भी लगातार चुनाव प्रचार से नदारत रही, जिस तरीके से जब दरअसल मैनिफेस्टो जारी किया गया तो शैलजा को स्टेज पर जगह नहीं दी गई, शैलजा वहां पर नहीं थी और कहीं ना कहीं यही वजह रही कि लोग और खासतौर पर दलित उनसे नाराज थे। तो कई बड़ी वजह रही जिससे कि Congress पार्टी हारी है। लेकिन जब से Congress पार्टी हरियाणा में हारी है तब से वो हार का ठीकरा ईवीएम पर ही फोड़ रही है और यहां तक कि इलेक्शन कमीशन को लेटर लिखा गया है, तमाम तरह के ब्लेम जो हैं वो BJP पर लगाए जा रहे हैं। लेकिन असल वजह हार की क्या है ये अब Congress के नेता जो हरियाणा में चुनाव प्रचार कर रहे थे, जो हरियाणा में चुनाव लड़ रहे थे, वो बता रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि हार की वजह ईवीएम नहीं है, हम ईवीएम से नहीं हारे हैं, हम अपने ही हुड्डा से हार गए हैं। ये कहीं ना कहीं साफ तौर पर Congress पार्टी के हारे हुए उम्मीदवार फिलहाल अपनी जो व्यथा है, जो वो चुनावों के दौरान शायद नहीं कह पाए, लेकिन नतीजों का शायद इंतजार कर रहे थे और उसके बाद वो खुलकर अब हुड्डा के खिलाफ बगावत कहीं ना कहीं कर रहे हैं। जहां आपने शमशेर सिंह गोगी की बात सुनी, जब मैंने उनके बयान को आपको बताया कि क्या उन्होंने बयान दिया है, तो वहीं पर जब ओबीसी सेल के जो राष्ट्रीय चेयरमैन हैं, पूर्व मंत्री हैं कैप्टन अजय सिंह यादव, उनको भी आपने सुना। अजय सिंह यादव तो ये साफ तौर पर कह रहे हैं कि मेरा पद ओबीसी सेल का है, लेकिन सिर्फ एक झुंझुना मुझे पकड़ा दिया गया है, पोस्टर्स में फोटो तक नहीं है। और ये भी उन्होंने कहा कि ओबीसी के लोगों को मेन स्ट्रीम में ना लाने से नाराजगी बढ़ी है। लेकिन एक तरफ BJP ने नायब सिंह सैनी को मुख्यमंत्री बनाया, जिस तरीके से ओबीसी के चेहरे पर चुनाव लड़ा, और वहीं पर Congress पार्टी सिर्फ और सिर्फ जाट वोट बैंक के पीछे लगी रही। ये खेल जो है Congress को काफी महंगा पड़ा। मामन खान को जनता से माफी मांगनी चाहिए, यानी मामन खान का जब बयान सामने आया कि जो है मेवात छोड़ना पड़ेगा, वो बयान नुकसानदायक रहा। तो इस तरीके से तमाम बयान गिनाए हैं और तमाम नेता जिनका मैं जिक्र मैंने शुरुआत में ही किया, दरअसल उनकी नाराजगी है Congress पार्टी और हुड्डा के प्रति, जिन्हें आलाकमान ने तो दरअसल सलाखों पर बिठाया, लेकिन उनका नतीजा क्या हुआ ये साफ तौर पर अब हरियाणा में देखने को मिला है। फिलहाल आपकी इस खबर को लेकर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।